Hey guys welcome back to new video. इस वीडियो में आप लोग के लिए लेके आया हूँ Redmi 12 5G के लिए best and latest 9.1 Gcam का पोर्ट। तो ये Gcam port के बारे में सबसे पहले आपके साथ में जो पूरे फीचर्स है वो शेयर करूंगा, फिर बाद में बात करेंगे कि आपको ये Gcam download और इंस्टॉल कैसे करना है। ओवरऑल बात करेंगे, कंपेयर करेंगे इसको स्टॉक कैमरे से कि स्टॉक कैमरे की फोटोज बढ़िया मिलती है या फिर Gcam की। तो वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होगी अगर आपके पास Redmi 12 5G device है तो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा हमारे पास Redmi 12 5G। चलो अब बात करेंगे Gcam के बारे में। सबसे पहले Gcam का वर्जन चेकआउट आपको करा देता हूँ। तो पर जो लेटेस्ट वर्जन हमको Gcam के अंदर देखने को मिल जाएगा 9.1 वाला, वो वर्जन आपके साथ में आज की वीडियो के अंदर शेयर करूँगा फॉर Redmi 12 5G। चलो अब बात करेंगे कैमरा इंटरफेस की। Gcam के कैमरा इंटरफेस आपको इस बार काफ़ी ज़्यादा चेंज देखने को मिलता है, because all together एक नया जो हमारा वर्जन है वो हमको 9 के अंदर देखने को मिला है, तो काफ़ी ज़्यादा चेंजेस इस बार में है। सबसे पहले ऊपर के जितने भी हमको कंट्रोल्स देखने को मिलते थे सारे गूगल ने यहाँ पर रिमूव करके नीचे हमको प्रोवाइड कर दिया है। फोटो वीडियो का जो ऑप्शन है वो गूगल ने इस बार नीचे ही सेपरेटली प्रोवाइड कर दिया है। टू एक्स तक यहाँ पर आप जूम कर पाओगे। बाय डिफॉल्ट आपको फोटोज पे देखने को मिलता है, आप पोर्ट्रेट्स भी क्लिक कर सकते हो, नाइट साइड भी, पैनोरमा मोड और फोटो स्पीयर मोड भी आपको यहाँ पर मिलता है। कैमरा सेटिंग्स को एक्सेस करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर एक आइकन देखने को मिल जाएगा, उसको अगर आप क्लिक करोगे सबसे पहले जनरल पर आपको सारे जो फीचर्स है वो आपको देखने को मिल जाएंगे। वीडियो की बात करें, वीडियो सेक्शन के अंदर चला जाए तो यहाँ पर मैं आपको जो सेटिंग्स है सबसे पहले दिखा देना चाहूँगा कि फुल एच डी और ऑटो पे आपको देखने को मिलेगा। अगर आप सिक्सटी एफ पी एस या फिर थर्टी एफ पी एस अगर आप ज़रा भी छेड़ते हो तो आपका जो कैमरा डायरेक्टली क्रैश हो जाएगा, फिर बाद में आपको डायरेक्टली क्लियर डाटा करना पड़ेगा। जो बाय डिफॉल्ट सेटिंग्स हमको देखने को मिली है फुल एच डी और ऑटो के ऊपर फ्रेम रेट्स, वही हमको यूज़ करना पड़ेगा। बाकी स्टेबलाइजेशन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। बाकी सैंपल आपके साथ में आएंगे, शेयर करूंगा। फ्रंट कैमरा की बात करें तो फ्रंट कैमरे पे स्विच करने के बाद में आपका पर लगभग दो सेकंड वेट करना पड़ेगा। आपकी जो पूरी स्क्रीन है वो पूरी ब्लैक होगी, फिर बाद में आपको जो फ्रंट कैमरा वो ऑन हो जाएगा। ये हल्का सा बग है जो कि नेक्स्ट अपडेट के अंदर फिक्स हो जाएगा, बट फिर भी इतना ज़्यादा मेजर बग देखने को नहीं मिलता। फ्रंट कैमरे में भी आप जो सेल्फी है वो बढ़िया से खींच पाओगे। Now it's time to Gcam credit. तो ये जो Gcam हमको एस Gcam team ने प्रोवाइड किया है, जो कि बहुत ही बढ़िया Gcam आपको देखने को मिलेगा, तो full credit to S Gcam team. चलो ये तो Gcam के बारे में आपको पूरी डिटेल्स मैंने प्रोवाइड कर दिया है। अब बात करेंगे डाउनलोडिंग प्रोसेस की। तो सबसे पहले आपको जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर देखने को मिल जाएगा, जिसको आप चेकआउट कर लेना। लिंक ओपन करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। डायरेक्टली गूगल ड्राइव पे मैंने एपीके को अपलोड कर दिया, यहाँ से डाउनलोड क्लिक करना, अपना जो ईमेल आईडी उसको सेलेक्ट करना और एपीके इंस्टॉलर से अपना जो Gcam है वो इंस्टॉल आप कर लेना। लेकिन रुको रुको, अभी डाउनलोड लिंक पे कहाँ दबा रहे हो? उससे भी सिंपलेस्ट वे, अगर आप टेलीग्राम को यूज़ करते हो, टेलीग्राम ग्रुप पे मेरा नाम सर्च करना tech world with Ashish, otherwise जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पे मैं आपके साथ में जो एपीके वो शेयर कर दूंगा, डायरेक्टली डाउनलोड होकर इंस्टॉल हो जाएगा। तो ओवरऑल मुझे तो ये Gcam काफ़ी बेटर लगा, जो क्वालिटी ना वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव होती है। स्टॉक कैमरे से अगर हम कंपेयर कर जाए तो आपको जो फोटोज़ और वीडियोस है वो Gcam के अंदर बढ़िया मिलती है।
तो चलो gcam को इंस्टॉल करने का प्रोसेस आपके साथ में शेयर कर चुका हूँ। तो अब करते हैं हम इसको कंपेयर विद स्टॉक कैमरा। सबसे पहले फोटो हमने क्लिक किया है नॉर्मल के अंदर, दोनों के अंदर आप देख सकते हो कितना ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। हाँ, क्वालिटी बहुत ज़्यादा इंप्रूव है gcam की, लेकिन एक बात है कि आपको जो स्टॉक कैमरा थोड़ा सा ब्राइट देखने को मिलता है, थोड़ा सा ब्यूटी ऐड करता है, लेकिन जो gcam है थोड़ी सी नेचुरल सी फोटो लेता है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा डार्क कर देता है। मतलब अगर आपकी स्किन इतनी डार्क नहीं होगी तब भी बहुत ही ज़्यादा डार्क फोटो ले लेता है। इसको थोड़ी सी एडिटिंग की जरूरत है। पोर्ट्रेट की बात करें, पोर्ट्रेट के अंदर यहाँ पर टोटली हमारा विनर रहने वाला है gcam, because यहाँ पर जो एडिटेशन है वो काफी बढ़िया है। लेकिन वही बात है, जितना अच्छा एडिटेशन उतनी ही ज्यादा डार्क फोटो भी gcam के अंदर देखने को मिलती है, जबकि स्टॉक कैमरे के अंदर फोटो थोड़ी सी ब्राइट आती है। फ्रंट कैमरा की बात करेंगे, सबसे पहले नॉर्मल पिक, यहाँ पर भी सेम प्रॉब्लम रहता है, आपको थोड़ा सा डार्क फोटोज देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ पर क्वालिटी की बात करें तो एट एमपी की सेल्फी से ऐसा खींचा हुआ लगता ही नहीं है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी फ्रंट कैमरे की मिलेगी। पोर्ट्रेट भी आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। एडिटेशन हमको अच्छा देखने को नहीं मिलता है स्टॉक के अंदर। वहीं पर हमारा जो gcam है वो बहुत ही बढ़िया जो यहाँ पर फोटो है और जो डायनेमिक रेंज है उसके साथ में फोटो क्लिक कर लेता है। कुछ प्लांट्स के फोटोज हमने क्लिक किया था, वहां पर आप चेक कर सकते हो। टोटली जो विनर है gcam रहने वाला है। gcam के जो पिक्सल्स है ना बिल्कुल भी फटते नहीं है जूम करने पे, और यहाँ पर जो क्वालिटी है वो भी बहुत ही बढ़िया देखने को मिलती है gcam की। तो अगर आप सीनरी फोटोज क्लिक करना पसंद करते हो तो आपके लिए gcam बेस्ट हो सकता है स्टॉक कैमरे से। बैक वीडियो सैंपल में मेरे को ऑलमोस्ट दोनों में सेम क्वालिटी देखने को मिली, लेकिन gcam यूज करोगे तो एक बात है कि थोड़ी सी जो आपको यहाँ पर एडिटेशन है वो बढ़िया देखने को मिलता है, थोड़ा बहुत ब्लर बैकग्राउंड में मिलता है। फ्रंट कैमरे में भी सेम रहता है, आपको इतना ज्यादा डिफरेंस नोटिस नहीं होगा gcam और स्टॉक कैमरे के अंदर। ठीक ठाक से वीडियो दोनों के अंदर क्लिक हो जाती है। ओवरऑल gcam के बारे में बात करें तो ये gcam आपको बढ़िया देखने को मिलता है, लेकिन काफी ज्यादा लोग इसको डाउनलोड ही नहीं करेंगे डार्क फोटोज देख के। लेकिन देखो ऐसी बात नहीं, आपको बेसिक नॉलेज जरूरी है कलर ग्रेडिंग की। अगर आप कलर ग्रेडिंग बेसिक नॉलेज भी रखते हो तो भी अगर आप थोड़ी बहुत भी एडिटिंग इसको कर दोगे तो आपकी जो फोटो है ना भाई वो नेक्स्ट लेवल तक देखने को मिल जाएगी। जो क्वालिटी फोटोज की वो काफी ज्यादा तगड़ी देखने को मिलती है। और अगर आप हल्की सी कलर ग्रेडिंग हल्की सी एडिटिंग कर दोगे तो फोटोज काफी ज्यादा तगड़ी निकल कर आते हैं। लेकिन स्टॉक कैमरे से ये है कि आपको थोड़े बहुत ब्लरी से फोटोज देखने को मिलते हैं और फेस ऑलमोस्ट आपका ब्लर रहता है हर फोटो के अंदर। जबकि वही gcam के अंदर अगर आप थोड़ी बहुत फोटो क्लिक करके एडिटिंग कर दोगे तो काफी बढ़िया फोटो आपके सामने निकल कर आएगी। तो gcam डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाओ डाउनलोड करो और मेरे साथ में आपका जो एक्सपीरियंस है कमेंट सेक्शन के अंदर शेयर करो। तो चलो इस वीडियो को लेते हैं, आपको वीडियो पसंद आया वीडियो को फटाफट से एक लाइक करना, चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको Redmi 12 5G की वीडियो फ्यूचर में देखना है तो। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।